नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, UPPSC अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा वर्ष 2023 का एग्जाम कैलेंडर ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। तो चलिए हम एग्जाम कैलेंडर को देख लेते हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि general studies और current affairs की तैयारी के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए हम एग्जाम कैलेंडर देख लेते हैं जो कि जारी किया गया है UPPSC के द्वारा। देखिए, यह विज्ञप्ति जारी की गई है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा वर्ष 2023 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर निम्नवत है। परीक्षा का नाम दिया हुआ है, जो परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी और उनकी प्रस्तावित तिथियां दी हुई हैं। ओके फ्रेंड्स, और कुछ जो परीक्षा की प्रस्तावित तिथियां हैं वह आरक्षित तिथियां भी यहाँ पर दी हुई हैं, जैसा कि लिखा हुआ है। तो चलिए हम देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहले जो परीक्षा आयोजित की जाएगी, चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेद स्क्रीनिंग परीक्षा 2022, इस परीक्षा की प्रस्तावित तिथि है 8 जनवरी 2023। इसके बाद सहायक अभियोजन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2022 की प्रस्तावित तिथि दी हुई है 9 जनवरी 2023 से 10 जनवरी 2023 तक। इसके बाद आरक्षित जो है तिथियां हैं, दो तिथियां जो कि आरक्षित रखी गई हैं अन्य किसी परीक्षा के लिए, जिसका कि यहाँ पर नाम नहीं दिया हुआ है परीक्षाओं का। ओके, यह तिथियां हैं 22 जनवरी 2023 और 29 जनवरी 2023। इसके बाद उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीज़न प्रारंभिक परीक्षा 2022 12 फरवरी 2023। ओके, 12 फरवरी 2023 इस परीक्षा की प्रस्तावित तिथि है। इसके बाद आरक्षित तिथियां दी हुई हैं फिर 26 फरवरी 2023 और 5 मार्च 2023। इसके बाद खान निरीक्षक मुख्य परीक्षा 2022, यह 19 मार्च 2023 को प्रस्तावित है। इसके बाद अन्य कुछ आरक्षित तिथियां दी हुई हैं फिर, जैसा कि आप देख सकते हैं 26 मार्च 2023, 2 अप्रैल 2023, 9 अप्रैल 2023, 30 अप्रैल 2023 और 7 मई 2023। इसके बाद सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा एवं सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 अर्थात UPPCS 2023 की प्रारंभिक परीक्षा। तो यह परीक्षा कब आयोजित की जाएगी? इसकी प्रस्तावित तिथि है 14 मई 2023। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद आरक्षित तिथि दी हुई है एक 21 मई 2023। इसके बाद उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीज़न मुख्य परीक्षा 2022, यह 23, 24 व 25 मई 2023 को आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। ओके, इसके बाद अन्य कई आरक्षित तिथियां यहाँ पर दी हुई हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ओके, इसके बाद अगली परीक्षा जो यहाँ पर दी हुई है वह है सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा 2023। यह 23 सितंबर 2023 से आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। इसके बाद आरक्षित तिथि दी हुई है। इसके बाद सहायक वन संरक्षक एवं क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2023 9 अक्टूबर 2023 से प्रस्तावित है। इसके बाद अन्य आरक्षित तिथियां दी हुई हैं, आप देख सकते हैं 15 अक्टूबर 2023, 27 अक्टूबर 2023, 5 नवंबर 2023, 19 नवंबर 2023 और 19 दिसंबर 2023। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है विशेष परिस्थितियों में तिथियों में परिवर्तन किया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों इस तरह से यह एग्ज़ाम कैलेंडर जारी किया गया है UPPSC का, और इसमें जो है जिन परीक्षाओं की तिथि यहाँ पर दी हुई है, प्रस्तावित तिथियाँ, वह आप देख सकते हैं। और बहुत सारी तिथियाँ ऐसी हैं अर्थात डेट्स जिनको कि आरक्षित रखा गया है, ठीक है, अन्य परीक्षाओं के लिए जिनके कि यहाँ पर नाम अभी नहीं दिए गए हैं उन परीक्षाओं के। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों यह थी महत्वपूर्ण जानकारी और EKAAKSH TUTORIALS को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं सामान्य अध्ययन की तैयारी के लिए, current affairs की तैयारी के लिए। यदि वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।